नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
पाकुड़ वन विभाग की टीम ने सोमवार की अहले सुबह करीब दो बजे पाकुड़ के फुलझी झड़ी गनपुरा के रास्ते लकड़ी लेकर बंगाल जा रही जुगाड़ू गाड़ी जब्त की है। तलाशी में उस पर 25 बोटा साल की लकड़ियाँ पाई गई। वन प्रमंडल पदाधिकारी रजनीश कुमार के अनुसार सूचना मिली कि तस्कर जुगाड़ू ट्रक पर लकड़ी लाद कर बंगाल ले जाने वाले हैं। छापेमारी टीम का गठन किया गया। टीम ने पाकुड़िया के फुलझी झड़ी गनपुरा पथ पर पहुँची। एक ट्रक जैसी बनी जुगाड़ू गाड़ी तेज गति से बंगाल की ओर जा रहा था। करीब दो बजे एक बड़ा जुगाड़ गाड़ी स्टेयरिंग वाला बिना निबंधन पर लकड़ी लोड कर फुलझी झड़ी गाँव के पास रोका गया, जिसमें चार लोग शामिल थे, जिसमें से दो व्यक्ति अंधेरे का फायदा उठाते हुए भागने में सफल हुए और दो व्यक्ति वाहन चालक और खलासी को पकड़ लिया गया। उक्त वाहन तथा लकड़ी का जाँच किया गया, जिसमें किसी प्रकार की कोई कागजात नहीं पाई गई, जिसे अवैध मानते हुए भारतीय वन अधिनियम 1927 की धारा इकतालीस बयालीस अधिनियम 2020 की धारा 18 के उल्लंघन करने के जुर्म में धारा बावन के अंतर्गत जब्ती की कार्रवाई की गई। गिरफ्तार दोनों व्यक्तियों में फिरोज अंसारी उम्र करीब 22 वर्ष, नैमुल अंसारी उम्र करीब 31 वर्ष, जो पाकुड़िया थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं, को गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है। फरार दोनों व्यक्तियों की तलाश की जा रही है। वहीं अन्य जगह से 120 बोटा लकड़ी को भी वन विभाग की टीम ने जब्त किया है। कुल मिलाकर 145 बोटा लकड़ी को जब्त किया गया है। इसकी कीमत दो लाख रुपए से अधिक होगी। डीएफओ ने कहा कि जंगलों से पेड़ों की कटाई करने वाले को बख्शा नहीं जाएगा। आमजनों से आग्रह किया कि पेड़ों की कटाई की सूचना वन विभाग को दें, त्वरित कार्रवाई होगी। विभाग काफी सतर्क और गंभीर है। जंगलों की सुरक्षा के लिए कर्मियों को लगाया गया है।
रात दो बजे गुप्त सूचना के आधार पर खकसा गनपुरा पथ पर एक जुगाड़ गाड़ी में 25 पीस साल बोटा को जब्त किया गया और दो अपराधी की गिरफ्तारी हुई। दो भागने में सफल रहे, वो बाइक से थे। उनकी पहचान रहीम मियाँ और एक और है बुद्धू मियाँ का बेटा, दोनों के रूप में की गई है। उसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। फिर सुबह ताल पहाड़ी में चिरान पटरा लेकर आ रहा था, जिसे अशोक पंडित घर में छिपाया, तुरंत उसको दबोच लिया गया और उसके विरुद्ध भी विधि सम्मत कार्रवाई की जा रही है।
कितनी लकड़ी सर पकड़ी गई है?
120 पीस साल चिरान था, गम्हार चिरान, जिसे ताल पहाड़ी में जब्त किया गया और 25 पीस साल बोटा जुगाड़ गाड़ी में खकसा गनपुरा पथ पर किया गया।
ये लकड़ी सब कहाँ लेकर के जा जा रहा?
इस साल लकड़ी बंगाल ले जाने की फिराक में था, जिसे गनपुरा पथ पर ही पकड़ लिया गया।
We Time News के लिए पाकुड़ से एहसान आलम की रिपोर्ट।
है।